Stone soup. एक गांव में Motiram के घर के बाहर Motiram, Sonabai, Hirabai और Roopabai बातें कर रहे थे।
Sonabai, मैंने सुना है इस साल आपकी खेती काफी बढ़िया हुई है।
खेती तो आपकी भी लाजवाब हुई है।
हाँ, मगर मैं इसका ढिंढोरा नहीं पीटना चाहता, वरना मेहमान आ जाएंगे।
बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप, मेहमान काफी परेशान करते हैं।
बिल्कुल, खासकर बिन बुलाए मेहमान।
बिन बुलाए मेहमान तो हैवान है।
बिल्कुल सही कहा, मैं कभी भी मेहमानों पर अच्छा खाना और पैसा बर्बाद नहीं करती।
क्या ऐसा करना सही है? हम मेहमानों को आने से कैसे मना कर सकते हैं?
बस कोई अच्छा सा बहाना ढूंढ लो और काम हो गया।
मैं भी यही करता हूँ। मेरे लिए परोपकार घर से शुरू होता है और घर में ही रहता है। खैर, अब मुझे काम पर जाना है, चलता हूँ।
कितनी बुरी किस्मत है मेरी। मैं बेचारा गरीब व्यापारी बहुत भूखा हूँ, मगर यह गांव वाले मुझे काफी कठोर लग रहे हैं। मुझे नहीं लगता यह लोग मुझे खाना और आराम करने के लिए थोड़ी जगह देंगे। खैर, फिर भी कोशिश करता हूँ।
हाँ, कौन हो तुम और क्या चाहिए?
मैं एक व्यापारी हूँ। मैं बहुत भूखा हूँ और थक भी गया हूँ। क्या मुझे खाने के लिए थोड़ा खाना और आज रात आराम करने के लिए थोड़ी जगह मिल सकती है?
खाना खत्म हो गया है, कुछ भी बाकी नहीं है, कहीं और जाओ।
कितना कठोर है ये। हाँ, चलो मैं दूसरे घर में जाकर देखता हूँ। नमस्कार दयालु बहन जी, मैं एक व्यापारी हूँ। क्या मुझे खाने के लिए थोड़ा खाना और आज रात आराम करने के लिए एक कोने में थोड़ी जगह मिल सकती है?
क्या कहा तुमने?
क्या मुझे खाना मिल सकता है? खाना जैसे कि एक ककड़ी।
लकड़ी? क्यों? जंगल में तो कितनी सारी लकड़ियां हैं। एक गिरा हुआ पेड़ ढूंढो और उसे काट लो, तुम्हें लकड़ियां मिल जाएंगी।
मैंने कहा खाना, मैं बहुत भूखा हूँ।
हाँ तो ठीक है ना, जाओ और काट लो लकड़ियां।
वाह वाह, कितना बढ़िया बहाना था। उन्होंने बहरेपन का नाटक किया। चलो मैं कहीं और प्रयास करता हूँ। क्या कोई घर पर है? भूखे व्यापारी को थोड़ा खाना मिल सकता है? नमस्ते बहन जी, मैं सोच रहा था कि क्या मुझे थोड़ा खाना और आज रात रहने के लिए थोड़ी जगह मिल सकती है? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा आप क्या कह रही हैं। अच्छा, तो यह उनकी चाल थी, अनाप शनाप बातें करना। मैं हार नहीं मानूंगा।
कहो, कौन हो तुम नौजवान? पहले तो तुम्हें यहाँ कभी नहीं देखा।
मैं एक व्यापारी हूँ। क्या मुझे थोड़ा खाना और आज रात गुजारने के लिए एक कोना मिल सकता है?
ओफो, मेरा भंडार पूरा खाली है। मैं खुद भी बहुत भूखी हूँ, लेकिन मेरे घर में खाने के लिए कुछ भी नहीं है।
माँ, खाने में नमक कम है।
यह सुनकर बहुत अफसोस हुआ।
मुझे भी काफ़ी अफसोस है कि मैं तुम्हारी मदद नहीं कर सकती, माफ़ी चाहती हूँ।
रुकिए बहन जी, अगर आप भी भूखी हैं तो मैं हम दोनों के लिए सूप बना सकता हूँ।
हाँ, मगर मेरा भंडार खाली है, मैं तुम्हें कुछ नहीं दे सकती।
मुझे केवल पकाने के लिए एक पतीला, एक चम्मच और थोड़ा पानी चाहिए। मेरे झोले में एक जादुई पत्थर है। जब उस पत्थर को पानी में उबाला जाता है तो उससे एक लाजवाब स्वादिष्ट सूप बन जाता है।
सच में एक जादुई पत्थर, और तुम्हें केवल थोड़ा पानी और एक पतीला चाहिए? इतना इंतजाम तो मैं कर ही सकती हूँ।
हाँ, केवल एक पतीला, एक बड़ा वाला पतीला।
यह लो पतीला।
धन्यवाद। अब आप बस देखती जाइए।
एक जादुई पत्थर जिससे सूप बनता है, मुझे तो विश्वास ही नहीं हो रहा है।
आह, मजेदार सूप बहुत ही स्वादिष्ट बनने वाला है। काश हमारे पास इसमें डालने के लिए एक या दो आलू होते। आलू से इसका स्वाद और भी बढ़ जाता। पर क्या करें, हमारे पास तो आलू है ही नहीं।
हम्म, तुमने कहा एक या दो आलू। हम्म, चलो मैं देखती हूँ, मेरे पास एक दो आलू कहीं बाकी तो नहीं है। ये लो, सौभाग्यवश मेरे पास कुछ आलू बाकी थे, मैंने इन्हें तुम्हारे लिए छिल भी दिया है।
वाह, बहुत बढ़िया। आपने जो आलू मुझे दिए हैं उससे इस सूप का स्वाद लाजवाब हो जाएगा। गाजर और टमाटर से इस सूप में गजब का रंग आता है, लेकिन हमारे पास तो गाजर टमाटर है ही नहीं। कोई बात नहीं।
हम्म, मैं नहीं जानती।
सुनो सुनो, शायद मैं मदद कर सकती हूँ। मैंने ये टमाटर कल के लिए बचा कर रखे थे, पर मैं कभी भी मदद करने से पीछे नहीं हटती। और मुझे यह भी पता है कि Sonabai के पास ढेर सारे गाजर हैं, पर मैं ये नहीं जानती कि वो वह गाजर हमें देंगी या नहीं।
मेरे पास ज़्यादा तो नहीं है। असल में मैंने भी इन गाजरों को कल के लिए बचा कर रखा था। मगर कोई बात नहीं, अगर Hirabai टमाटर दे सकती है तो मैं भी गाजर दे सकती हूँ। वैसे भी रोज रोज थोड़े ही जादुई पत्थर से सूप बनते हुए देखने को मिलता है।
मैं आप सभी का शुक्रिया कैसे अदा करूं, मेरे पास शब्द नहीं है। यह सूप बहुत ही शानदार बनने वाला है। इसे देखकर मुझे उस सूप की याद आ गई जो मैंने कुछ दिनों पहले पिया था। उसमें मैंने केवल थोड़ी फलियां, प्याज और शायद अदरक का एक छोटा सा टुकड़ा डाला था, और क्या गजब का स्वाद था उस सूप का।
अब केवल वही चीज़ें बाकी है, मगर कोई बात नहीं, हमारे पास जो है वही काफ़ी है। अब हमेशा सब कुछ और सबसे बढ़िया तो नहीं मिल सकता ना।
क्यों नहीं, अगर सबसे बढ़िया हो सकता है तो सुनहरा मौका क्यों गवाए। ये लो सब्जियां। जब किसी को मदद चाहिए होती है ना, तो बूढ़ा Motiram कभी पीछे नहीं हटता।
अब भला आपकी उदारता मैं कैसे भूल सकता हूँ। आहा, मुंह में पानी आ गया। क्या स्वाद है, क्या जायका है, क्या सुगंध है, अद्भुत। अब बस एक चुटकी नमक मिल जाए तो चार चांद लग जाएंगे।
मैं थोड़ा नमक और सभी के लिए कटोरा लेकर आती हूँ।
धन्यवाद, मैं बस ये कहने ही वाला था। आप सभी बहुत दयालु और मददगार हैं। मैं आज का दिन कभी नहीं भूलूंगा। यह बहुत अच्छा अनुभव है।
आह, शानदार! इसमें ताज़ी सब्जियों का गजब का स्वाद आ रहा है।
हाँ, विश्वास ही नहीं हो रहा है। कोई कह ही नहीं सकता कि यह सूप एक जादुई पत्थर से बना है।
आपने तो मेरे मुंह की बात कह दी। इतना स्वादिष्ट सब्जियों का सूप, वो भी एक पत्थर से बना हुआ।
मैं ये सोच रही थी कि उस पत्थर का क्या हुआ, क्या वो पिघल गया?
अरे नहीं, पत्थर तो वैसे ही रहता है। यह देखिए, यह रहा वह जादुई पत्थर जिसने सूप बनाया है। क्या आपको पता चला पत्थर के सूप का रहस्य? हाँ, आप उसे बिना पत्थर के भी बना सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताइए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you very much.